हलो एवरिवन मैं रानु वर्माइग फिर आपका वेलकम करती हूँ अपने इस चैनल पर आज के इस चैप्टर में हम लोग मोशन चैप्टर के कुछ नुमेरिकल्स को डिसकस करेंगे और यह जाने की कोशिश करेंगे कि नुमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए हमारा होना चाहिए दूसरा फॉर्मूला याद करिए मुझे लगता है कि फॉर्मूले दो तरीके से याद हो सकते हैं सबका अपना अपना तरीका है मेरे हिसाब से पहला तो आप जल्दी जल्दी बोल करके देखिए जैसे एस इस इसकोल तो यूटी प्लस हाफ इटी स्कूर ठीक यह थोड़ा फणी लगता है लेकिन आप अकेले में ऐसे करके देखिए आपको याद होगा दूसरे जादे से चादा उस फॉर्मूले पर बेस्ट को सॉल करिए इन दोनों मैथट को एक साथ अपनाएगा तो निश्चे थे आपको सारे फॉर्मूले लर्न हो जाएंगे चै अब देखो हमने क्या पढ़ा इसी को अगर हम कई एकसपेक्ट में देखें तो टाइम इकवल टू डिस्टेंस अपन स्पीड और इस्टेंस इकवल टू स्पीड इन टू टाइम मतलब एक ही फॉर्मूले से कई फॉर्मूले भी बनते हैं फिर लेकिन एकसेलरेशन इसको ल स्पीड इन टू गेले अगा पर रहे जिसको हम लोगों ने पहले के वीडियो में पढ़ा वी कोल टू यू प्लस एकस इकवल टू वी स्क्वार माईनस यू स्क्वार एस स्कॉर टू यू उटिपलस हाफए टी स्कुर चोकि इसमें हम लोग दिस्टेंस के बारे में पढ़ तो यहाँ पे हमारे पास distance के लिए जो circle का circumference है वो हमारा distance हो जाएगा circumference हम कैसे नापते हैं 2 pi r तो यह आपको हमेशा याद रखना पड़ेगा तो velocity v equal to distance upon time होता है अगर यह circular path है तो हमारा formula क्या बन जाएगा v equal to 2 pi r upon t तो यह आप हमेशा ध्यान रखेगा अगर आप मेरा channel view कर रहे हैं तो प्लीज आप इसे सब्सक्राइब भी कर लेजे क्योंकि सब्सक्रिप्शन के आपके कोई पैसे नहीं लगने पर उसे मुझे बहुत motivation मिलता है एक अथलेट है जो की एक circular track जो की 200 100-meter diameter का है उसको 40-second में एक circle complete करता है लेकिन वो दोड़ता कितनी देर तक है 2-minute 20-second अब इसमें हमको distance भी बताना है और displacement भी बताना है जैसे हमने पहले कहा दिएगे data को नोट करिए time दिया गया 2-minute 20-second radius r 100-meter in 40-second athlete completes one round 2-minutes 20-second को हम किसमें convert करेंगे पूरे एक जैसी unit हमको रखनी चाहिए 2-minute equal to 120 plus 20-second equal to 140-second अब 140-second तक athlete तोड़ रहा है 40-second में एक round complete होता है तो 140-second में कितना complete होगा 140 divided by 40 that is equal to 3.5 तो यहां distance cover कितना हो जाएगा 140-second में हमने circular path का distance cover करने में क्या बताया था कि circumference को हमनो note down करेंगे circumference का formula क्या बताया था 2 by r तो एक चकर complete करने में एक 2 by r लग रहा है तो 3.5 circle के लिए क्या लिखेंगे 2 by r multiplied by 3.5 तो 2 by r की value रखते है 2 into pi की value आपको पता होगी 22 by 7 और r question में दिया गया है 100 meter multiplied by 3.5 that would be equal to 2200 is this answer correct मैंने unit तो लिखा ही नहीं हमको यहाँ पे unit जरूर mention करना है तो हमारा answer किसमें आ रहा है 2200 meter ये तो हो गया distance इसके बाद क्या पूछा है displacement displacement हम क्या बताते हैं कि initial point से लेकर के final point तक पहुचने में तैय की गई minimum दूरी तो यहाँ पे displacement क्या हो गया जो कि आधा circle complete कि लास्ट में उसने तो जहां सो उसने अपनी जर्णी शुरू करी थी उसके जिस्ट opposite मैं तो डायमेटर जो हो गया उसके जिस्ट अपोजिट वो खड़ा है तो displacement हो गया diameter के बराबर and that is 200 meter चलोब solve करते हैं question number third को अब्दुल्वाइल driving to school computes the average speed for his trip to be 20 km per hour on his return trip along the same route there is less traffic and the average speed is 30 km per hour what is the average speed for Abdul's trip? Abdul school जाते वग 20 km per hour की speed से जाता है और लोटते में 30 km per hour की speed से उसी distance को cover करता है तो Abdul के जो average speed है वो क्या होगी यहां पर बच्चों से क्या गलती होती है जो बच्चे concept clear करके इस numerical को लगा के नहीं आते तो 20 plus 30 divided by 2 कर देते ही वो यह गलत चेज़े यहां पर इस तरीके से average नहीं निकलेगा देखो पहले तो question में हम लोग यह लिखे कि क्या क्या दिया गया है average speed from home to school v1 equal to 20 km per hour यह हमारा दिया गया है और school से घर आते वद्ट average speed क्या दी गई है 30 km per hour यानि कि V2 अब देखो पूछा क्या गया है average speed average speed का formula क्या है total distance covered divided by total time taken मतब जितनी दूरी तैके गई है और उसको हम divide कर दे total time से अब दिल के school जाते में जो distance था वो कितना है d चलो मानते है time कितना लगा t1 अब distance जितना जाने में था उतना ही लोटने में होगा ठीक है तो वो भी होगा d और time कितना लगा चुकि speed बदल गई थी तो time होगा d2 we know that time taken from home to school t1 equal to d upon v1 the distance upon velocity तो distance है d और velocity है 20 इसी तरीके से लोटने में time क्या हमने माना था t2 distance वही रहेगा तो d और velocity क्या होगा 30 that is v2 तो d upon v2 equal to d upon 30 अब total distance क्या हो गया घर से school और school से वापस आने का वह हो गया 2d और total time कितना हो गया t1 हमारा आया था d upon 20 और t2 आया था d upon 30 दोनों को add on कर लेंगे अब देखो average speed क्या हो गई distance 2 as equal to total distance covered upon total time तो यहां पे क्या होगा 2d upon d upon 20 plus d upon 30 अब इसको पूरा solve करिए और अपने answer को चेक करिए इसका answer is 24 km per hour चले अब solve करते हैं question no 4th को a motor boat is starting from rest on a lake accelerates in a straight line at a constant rate of 3 meter per second square for how far does the boat travel during this time तो क्या क्या चीज दी गई है एक तो हो गया acceleration दिया गया है 3 meter per second square time क्या दिया गया है 8 second कि कुछ data statement में hidden भी होता है तो यहाँ पर लिखा हुआ है motor boat starting from rest यानि कि जो initial velocity है u वो क्या हो जाए कि 0 meter per second अब आप इसको 0 meter per second लिजे या kilometer per hour लिजे उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है 0 में 0 क्या पूछा गया है तो क्या पूछा गया है distance as equal to question mark अब देखो क्या इन सब data से related आपने कोई formula पढ़ा है emotion के सारे formula एक बार जरा revise कर लो rough copy में इस side में लिख लो formula में एक चीज़ ध्यान रखना कि जो data दिया गया है अगर formula में वो data नहीं है और या उसे अलावा कोई extra चीज़ पूछा गया है तो उस formula को मत इस्तमाल करना अब देखो v equal to u plus 80 तो हमारा लगेगा ही नहीं क्योंकि इस formula में distance कहीं है ही नहीं second formula को देखते हैं 2as equal to v square minus u square देखो इस question में हमको time दिया गया है एक factor जो कि इस equation में कहीं mention ही नहीं है तो हम ये लेंगे भी नहीं और वैसे भी हमारे पास u तो already 0 है v भी हमको नहीं पता तो ये question solve कैसे होगा तो ये question इस formula से नहीं solve होगा अब देखो third one s equal to ut plus half 80 square s पूछा ग is perfect for this question तो चलो solve करते हैं बहुत आसान है जली-जली values रख दो अब चुकि यहां पर सारी unit meter और second में ही इस्तेमाल की गई है इसलिए हमें units भी नहीं बदलना तो I think यह सबसे आसान question है हम लों लिखते है s equal to ut plus half 80 square s equal to 0 multiplied by 8 plus half multiplied by 3 multiplied by 8 square तो 8 equal to 0 answer आता है 96 meter लेकिन आप मेरे answer को direct करने में हम लों को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और क्या step follow करने चाहिए पहला तो है कि question को पढ़ने के बाद जो भी data दिया गया है जैसे speed दी गई है time दिया गया है इसको हम नोट कर ले लेकिन नोट करते वक्त यूनिट भी जरूर लिखें दूसरा है कि जितनी भी यूनिट हमने ली हैं question में मिली हैं उसको एक ही unit के system में होना चाहिए जैसे अभी हम लोगों ने एक question किया जिसमें 2 आर 20 सेकंड दिया गया था जिसको कि हम लोगों ने एक unit में बदला यानि के second में बदला 2 आर 20 सेकंड को हमने 140 सेकंड में convert किया फिर दूसरी चीज है कि आ हम लोगों ने अभी question किया था कि जो motor boat है वो rest condition से move करती है तो अब देखो यहां पर बताया नहीं है कि initial velocity u क्या है rest से start कर जरनी तो rest की condition हम क्या मान लेंगे initial velocity it means u equal to 0 यह डारेक्ट नहीं दिया था हमें question पढ़कर के इस चीज को समझना पड़ा फिर है किसी question को पढ़ने से अगर आपको लगता है कि इसका एक sketch यानी कि rough diagram भी बनाया जा सकता है आप उसको जरूर बनाएगे जैसे कि मैंने तीनो numerical में diagram जरूर बनाया है अब ऐसा करिए कि उस topic से related जितने भी formula आपको याद है वही जगह रफ में लिख लीजे अब देखें किसी भी topic से related मुश्किल स होते हैं तो आपको formula तो याद होना चाहिए अब ध्यान दीजे कि कौन सा formula इसमें से लगेगा तो देखें कौन सा formula लगना है इसको check करने का दो बहुत आसान तरीका है एक तो आप उसी equation को ले जिसमें सिफ एक ही unknown value हो जैसे कि last question में सिफ S की value हमको नहीं पता थी बाकी सभी हमको पता थी हमको ऐसा equation भी नहीं लेना चाहिए जिसमें question में जो जो data दिया गया है और पूछा गया है उसके अलावा भी किसी चीज का जिक्र हो जैसे कि last question में जर्नी हो ही रही है final velocity V नहीं दिया गया है तो हम यहां पे 2as equal to v square minus u square वाला equation नहीं लेंगे चुके v नहीं दि होगा और सबसे important चीज यह है CBC की गाइडलाइन है कि अगर बच्चे ने पूरा question अच्छे से किया है answer सही दिया है लेकिन unit नहीं लिखी है तो उसके आधे number काट ले जाए जाए तो आप हर answer के साथ उसकी unit जरूर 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 लिखे I hope कि आपको आज का lesson समझ में बहुत सारी numericals हैं अगर आपको कोई भी a tough question लगता है तो आप मुझे से comment box में जाकर के पूछ सकते मेरी पूरी कुशिच रहेगी कि मैं आपको समझाओं तो मिलते हैं next video में